दोस्तो 7 और 8 ग्लास में आपने एक प्रमिय पढ़ियोगी जो काफी फेमस है जिसे पाइथागोरस प्रमिय कहते हैं A² प्लस B² is called to C² दोस्तो हमें ये बताया गाता है कि इस थेयरों को पाइथागोरस ने इन्वेंट किया था पर असल में ऐसा कुछ है ही नहीं पाइथागोरस के 200 साल पहले इंडियर मैथेमेटेशियन बोधियान ने इस थेयरों को दुनिया के सामने रखा था आप सुनका शौक हो गयोंगे कि अभी तक तो हमें ये ही पढ़ाया गया था कि इसे पाइथागोरस ने इन्वेंट किया था पर यही नहीं इससे पहले भी कई वार मॉटर्न साइंस जो आज इन्वेंट कर रही है वो हमारे वेदो और सास्त्रों में हजारों साल पहले ही बता दिया गया था अब हनवान 40 को ही लिर जे उसमें एक स्लोग है जुग सहस्त्र योजन परभानू लिल्लियोताई मदुर्फल जानू दोस्तो इस लाइन में हमारे धरती और सूर के बीच की दूरी को सबसे पहले बताया गया था दोस्तो इसके अलावा सबसे पहले हवाई जाज हमारे इंडिया के मुंबई में बना कर उड़ाया गया था पर उस समय हम गुलाम थे जिससे हम इसका क्रेडिट नहीं ले पाए इसके अलावा भी हमारे रामैड में भी पुश्पक बीमान का भी जिक्र मिलता है दोस्तो फिलालम बात कर रहे हैं पातागोरस थेयरम की दोस्तो आर्ट सो बीसी में हमारे पहले मैथमेटेशियन बोधयाना ने ऐसे ही कई है मैच के थेयरम अपनी किताब बोधयान सुल्वसूत्र में लिखा है और उन्होंने इस थेयरम को संस्कत के एक स्लोक के रूप में लिखा है जिसको प्रूफ करने के लिए उन्होंने एक रस्ती का उप्योग किया था दोस्तो बात करते हैं पातागोरस की तो मैं आपको बता दो कि रिसर्च में ये पता चला है कि इस theorem को पैथागोरस ने लिखा ही नहीं था दरसल उन्हें किसी ने इसके बारे में बताया था दरसल 518 इसापूर्व वो इटली में एक धार्मिक स्कूल चलाया करते थे और वहीं किसी ने उन्हें इसके बारे में बताया और इसके अलावा ये theorem Babylonian Sabita में भी पाई गई है पर आज रिटेन में सबसे पहले बोधियान के सुल्व सूत्र में ही मिलती है बैसे दोस्तों इसका क्रेडिट किसको मिलना चाहिए और वेसली हमारी इंडिया के मेतमिडेशियन बोधियाना को पर आप लोगा क्या कहना है कमेंट सरके जरूर बताएं